एक अप्रेल दो हजार चौबेस को इसराइल ने सीर्या की राजधानी दश्मिक में इरानी दूतावास पर हमला किया था जिसमें इरान ने कहा कि उसके इसलामिक रेविलुशनरी गार्ड कॉप्स के तीन वरिष्ट कमांडरों समेथ साथ सैन्ने सलाह का आर्मारे गए इरान के साथ बड़े अधिकारियों की मौत के बाद से इरान तिल मिलाया हुआ है और उसके राश्पती समेच सभी बड़े नेताओं ने इसराइल को इस हमले का अंजाम भुगतने की धमकी दी थी इरानी सरवोच नेता आयातुला अली खामनेई ने कहा कि इसराइल को दंडित किया जाना चाहिए और ये किया जाएगा ये इरानी धर्ती पर हमले के समान था लेकिन इसके जवाब में इसराइल के प्रधानमंत्री नितन्याहू ने कहा था कि अगर इरान अपनी जमीन से इसराइल पर हमला करता है तो इसराइल भी उसके उपर हमला करेगा और तब ही से मिडलीस में एक नए युद्ध की आहट सुनाई दे रही है और अब इसी कड़ी में एफपी न्यूज एजनसी के मुताबिक इरान समर्थित लेबनान के हिजबुला ने शुकरवार बार अपरेल को इसराइली आइटिलरी साइट पर दरजनो कत्यूशा रॉकेट लॉंच किये हैं हिजबुला ने कहा कि ये हमला दक्षणी लेबनान में हिजबुला के गड़ों को निशाना बना कर हाल ही में किये गए इसराइली हवाई हमलों के जवाब में था हिजबुल्ला के अनुसार उसके लडाकों ने दक्षणी लेबनानी गाउं और नागरिक घरों पर हाल ही में इसराइली एर स्ट्राइक के बदले में दुश्मन के इन जतीम बेस को दरजनुक कत्यूशा रॉकिट से निशाना बनाया है हिजबुल्ला का ये हमला ऐसे वक्त हुआ है जब सीरिया में इरानी दुतवास के हमले के कारण इसराइल और इरान के संबंध सबसे खराब दोर से गुजर रहे हैं इरान किसी भी वक्त इसराइल पर मिसाइल या ड्रोन अटेक कर सकता है या फिर वो सीधे हमला ना करके उसके प्रोक्सी हिजबुला से इसराइल पर कोई बड़ा हमला करवा सकता है इसलिए हिजबुला की ओर से किया गया ये हमला इरान के उसी समर्थन की ओर इशारा करता है हाला कि जब से इसराइल ने गाजा में अपनी जमीनी कारवाई शुरू की है तब ही से हमास के समर्थन में हिजबुला उत्री बॉडर पर लगातार हमले करके इस्राइल को दहला रहा है हाल ही में हुए हमले को लेकर इस्राइली प्रतिक्रिया भी आई है इस्राइली डिफेंस फोर्स ने अपने बयान में एक्स पर लिखा कि इरान की ओर से हमले की आशंका के बीच चरमपंथी संगठन हिजबुला ने इस्राइल के ऊपर 40 से अधिक रॉकेट दाग दिये हैं इस्राइली रक्षाबलो ने बताया कि इस हमले में कोई मारा नहीं गया है रक्षाबलो ने इस हमले का वीडियो जारी किया है उत्री इस्राइल के गलीली में हुए इस हमले के दौरान हिजबुला के दो ड्रोन को इस्राइली सेना ने मार गिराया इससे पहले आईडियफ के प्रवक्तार रियर एड्मिरल डेनियल हैगरी ने एक बयान में कहा कि चीफ अव स्टाफ लिफ्टिनेंट जनरल हार्जी हलेवी ने इसराइल पर इरान के हमले के खत्रे पर यूएस सेंटकॉम प्रमुग जनरल माइकल एरिक कुरीला के साथ स्थीत का आकलन किया है उन्होंने कहा कि संभावित इरानी हमले की कड़ी चेतावनी के बीच नागरिकों के लिए निर्देशों में अभी भी कोई बदलाव नहीं हुआ है हम पिछले छे महीने से युद्ध में है हमारा बचाव पक्ष तयार है और जानता है कि प्रते खत्रे से व अलन तनाव बढ़ा रहा है शेत्रियतनाव बढ़ाने पर जोर दे रहा है हम जानेंगे कि इरानी में खत्रे से कैसे निप्टा जाए हम अच्छी तरह से तयार है और जानते है कि किसी भी चीज का जवाब कैसे देना है इसके साथ ही इसराइल के लिए अपनी और ड्रोन्स को रोका जा सके।